नमस्कार, स्वागत है आपका कम्युनिटी न्यूज में। हम आज बात करेंगे haldi के भाव और आवक को लेके। तो सबसे पहले बात करेंगे इरोड मंडी की। तो इरोड मंडी में मंगलवार को haldi की आवक में गिरावट देखी गई। haldi उत्पादकों द्वारा बिक्री के लिए कोई मैसूर haldi नहीं लाई गई, केवल स्थानीय haldi ही बिक्री के लिए लाई गई। haldi के केवल 1400 बैग ही आए और केवल मध्यम गुणवत्ता वाली haldi को ही बिक्री के लिए रखा गया। के लगभग 55 की संख्या में खरीदार व्यापारियों ने बिक्री में भाग लिया और केवल अपने स्थानीय मांग के लिए खरीदारी की, क्योंकि वे अभी भी विदेशों की मांग के लिए इंतजार कर रहे हैं। 40 से अधिक haldi उत्पादक किसान अपनी उपज को लेकर आए और आठ सौ पचानवे बैग ही बेचे गए। गुणवत्ता के कारण फिंगर और रूट वैरायटी की कीमत सौ रुपये प्रति क्विंटल से घट गई। haldi के अधिकांश बैग haldi पाउडर इकाइयों के लिए खरीदे गए थे। Erode Mandi merchant association sales yard में फिंगर haldi तिरपन सौ से चार छः हजार चार सौ सत्ताईस रुपये। मैं फिर से पढ़ देता हूँ आपको कि erode haldi haldi merchant association sales yard में फिंगर haldi तिरपन सौ से चौंसठ सौ सत्ताईस रुपये प्रति क्विंटल और रूट वैरायटी चार हजार सात सौ निन्यानवे से छः हजार सैंतीस रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से बेची गई। haldi के छह सौ बहत्तर बैगों में से केवल 208 बैग ही बिक पाए। रेगुलेटेड मार्केटिंग समिति में फिंगर haldi 5105 यानी कि इक्यानवे सौ पाँच से लेकर छह हजार एक सौ निन्यानवे प्रति क्विंटल के हिसाब से और रूट वैरायटी पैंतालीस सौ निन्यानवे से पाँच हजार आठ सौ निन्यानवे रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से बेची गई। haldi के 209 बैग बिक्री के लिए रखे गए थे और केवल सत्तानवे बैग ही बिक पाए। इरोड कोऑपरेटिव मार्केटिंग सोसाइटी में फिंगर haldi पाँच हजार तीन सौ नवासी से छः हजार एक सौ नवासी प्रति क्विंटल से बेची गई, जबकि रूट वैरायटी पाँच हजार तीन सौ निन्यानवे से लेकर पाँच हजार सात सौ उनहत्तर रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से बेची गई। haldi के केवल 622 बैग में से केवल 590 बैग ही बिक पाए। Bureau report, community news.